अगर आपको लगता है आपका फोरम रिजेक्ट हो सकता है किसी भी कारण से अगर आपको लगता है आपने कुछ गलत कर दिया है फोरम बढ़ते समय तो दोस्तो आप सभी के लिए एक और चांस है जी हा दोस्तो आपको बजा दे कि 17 फरवरी से लेकर कि 19 फरवरी तक आप जो है आपकी अप्लिकेशन फोरम में करेक्शन कर सकते हैं अडिट कर सकते हैं मतलब कि अगर आपने नाम गलत डाल दिया तो उसे आप अपडेट कर सकते हैं आप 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 सकते हैं यहां पर एक news जो है यहां पर साफ सा बताय गया है कि अगर candidates ने कोई भी गलती कर दी है तो वो अपनी application forum को जो है added कर सकता है correct कर सकता है जैसा कि आपका नाम correct कर सकते है डेटो पर यहां भी जो भी information आपने गरट डाली है वो आप उसे ठीक कर सकते हैं सिर्फ आपको दो दिन का समय दिया ज़रा है 17, 18, 19 जानी कि तीन दिन का आपको समय दिया ज़रा है ठीक है तो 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 तीन दिनों के अंदर आपको यह complete करना है अगर आपने नहीं करा तो आपका जो फोरॉम है एजटी बेसा का वैसा सब्मिट हो जाएगा लोग हो जाएगा फिर आप बाद में कुछ नहीं कर पाएगे तो आपको यहां पर तीन दिन का समय मिल रहा है जिसमें आपको करना क्या है आपकी एप्लिकेशन फोरॉम को लोगिन करना है जिस आइडी से आपने अकाउंट बनाया है ठीक है उसको आपको लोगिन करना है लोगिन करने के बाद में आपको करना क्या है यहां पर सिंपली जो भी आपकी गलती है जो भी आफको लगता है जैसन आपका नाम गलत हो गया पिताजी का नाम गलत हो गया डेक्टोबच गलत डाल दी आपके आपकी embarrassing जो लगत डाल दी औे जो भीalley issued तेब शुड़्य हो आपके सब्सक्राइप यह eh करेक्शन कर सकते हैं यह बहुत ही जरूरी अपडेट थी आप सभी के लिए जीडियस की भड़ती वाले के लिए ठीके दोस्तों इसी प्रकार नहीं अपडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा और फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजेगा अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे रिजल्ट कब जारी किया जाएगा कट ओफ कब जारी किया जाएगा ठीके चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा वीडियो को लाइक और बेल आइकन ज़र दबाएगा थैंक्यू सो माच